हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Dream 11 Saint Lucia T ten blast का जो सेकेंड सेमीफाइनल मैच होने वाला है CCP vs SCL के बीच, इसका Dream 11 Team का। सो फ्रेंड, Dream 11 Team देखने से पहले आइए दोनों ही टीमों का प्लेयर्स स्टैट देख लेते हैं, pitch report के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद Dream 11 Team देखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करने वाले सीसीपी टीम के प्लेयर्स स्टैट का। तो यहाँ से बात किया जे हेनरी का, तो आपको 100% खेलते हुए दिखाई दे देंगे और बहुत अच्छे फॉर्म में भी आप परफॉर्मेंस भी देख सकते हो, 29 रन, 34 रन, 37, 21, मतलब बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए आ रहे हैं। सो यहाँ से जे हेनरी को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। और ए अलेक्जेंडर का बात किया जाए तो हो सकता है ये इस बार मैन ऑफ the series भी हो सकते हैं। बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस रहा है बैटिंग से भी बॉलिंग से भी। पिछले मैच में भी इन्होंने 27 रन बनाया था, साथ ही साथ 3 विकेट भी लिया था। सो यहाँ से ए अलेक्जेंडर को जरूर अपनी टीम में रखें। वही बात किया जाए जे साइमन का, तो कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाए हैं। We Smith बहुत अच्छे फॉर्म में, इनको आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। वैसे जे साइमन खेलते हुए तो दिखाई देंगे, लेकिन आप इनको अगर छोड़ना चाहें तो छोड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ से we Smith देख सकते हैं बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। यहाँ से ए साइमन का बात किया जाए तो ए साइमन को अगर लेना चाहे तो ले सकते हैं, परफॉर्मेंस लेकिन कंसिस्टेंट कर नहीं पाए, लेकिन आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। सी रिचर्डसन नहीं खेलने वाले, मत लीजिएगा, रिस्की रहने वाले, क्योंकि परफॉर्मेंस उतना कुछ खास रहा नहीं है। यहाँ से वी एनगे आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे, बहुत ही अच्छे फॉर्म में और हर मैच में बॉलिंग अच्छा कर रहे हैं और खास करके लास्ट दो मैच में 3 विकेट ले चुके हैं। तो यहाँ से वी एनगे को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। टी नॉर्मल को छोड़ दीजिए, लेके कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि इनको ना बैटिंग मिलता है ना बॉलिंग मिलता है और इस मैच में खेलेंगे भी कि नहीं खेलेंगे ये भी गारंटी नहीं है। तो यहाँ से टी नॉर्मल को मत लीजिएगा। बी बेस का बात किया जाए तो देखिए ये दो मैच खेले तो दोनों ही मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा था, लेकिन उसके बाद से इनको ड्रॉप किया जा रहा है। रीज़न ये है कि ये फ़िलहाल इंजर्ड चल रहे हैं और इस मैच में भी नहीं खेलने वाले, सो बी बेस को मत लीजिएगा। थियोफेन का बात किया तो ये भी नहीं खेलेंगे। सी रोज़ आपको 100% खेलते हुए दिखाई दे देंगे और बहुत अच्छे फॉर्म में भी है, पिछले मैच में 3 विकेट लेकर आ रहे हैं और पिछले मैच में हमारे टीम में भी थे। सो यहाँ से सी रोज को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। यहाँ से एस लॉफिल रिस्की रहने वाला है, मत लीजिएगा, क्योंकि परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं अब तक 2 मैच खेलकर 1 विकेट भी नहीं लिए हैं। सो यहाँ से एस लॉफिल को मत लीजिएगा। आइए अब बात कर लेते हैं यहाँ से एससीएल टीम के प्लेयर्स स्टैट का। और बता दूं कि यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे वो आपके लिए J Henry, A Alexander, V Smith, V एनगे और यहाँ से सी रोज़, ये सब प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। उसके अलावा आप बात करते हैं एससीएल टीम के प्लेयर्स स्टैट का, तो यहाँ से बात किया जे चार्ल्स का, तो बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और पिछला 3 मैच में से 2 मैच में हाफ सेंचुरी बना चुके हैं और सभी मैच में हमारी टीम के कैप्टन थे और परफॉर्मेंस इनका बहुत ही अच्छा रहा था। तो यहाँ से जे चार्ल्स को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, 100% आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। एन लियो नहीं खेलने वाले, इनको छोड़ दीजिएगा। के चार्ल्स इस मैच में रिस्की रहने वाला है। रीज़न ये है कि इनका परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं पिछले 3 मैच का 4 रन, 7 रन, 0 रन, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है फ्रेंड्स। तो इसी वजह से के चार्ल्स को फिलहाल अपनी टीम में नहीं रखेंगे।
आ, सी कैलेंडर ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रहे हैं, खास करके बैटिंग अच्छा कर रहे हैं। पिछला दो मैच में अच्छा परफॉर्मेंस रहा है बैटिंग से, लास्ट मैच में 26 रन, उससे पहले 34 रन। सो यहाँ से सी कैलेंडर को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। और बात करते हैं डब्लू क्लोविस का, तो आगे इस वीडियो में बताएंगे लेना है कि नहीं लेना है डब्लू क्लोविस को। एन एडमंड नहीं खेलने वाले हैं। डब्लू इंग्लिश को भी आगे इस वीडियो में बताएंगे लेना है कि नहीं लेना है। और एस लियो का बात क्या है तो अगर लेना चाहे तो ले सकते हैं, परफॉर्मेंस लेकिन उतना कुछ खास नहीं रहा। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा रन खर्च करते हैं और कंसिस्टेंट नहीं रह पाते। आप देख सकते हैं फर्स्ट मैच में इन्होंने विकेट लिया था, उसके बाद लगातार दो मैच में कोई विकेट नहीं मिला और लास्ट मैच में एक विकेट तो मिला लेकिन बहुत ज़्यादा रन इन्होंने दे दिया था। मतलब उतना कुछ खास बॉलिंग कर नहीं रहे। मैं तो फिलहाल अपनी टीम में एस लियो को नहीं लूँगा। डी बाप्टिस्टे बहुत अच्छे फॉर्म में, पिछला दोनों ही मैच इनका बहुत अच्छा रहा है, दो विकेट लिए हैं दो मैच में। सो यहाँ से डी बाप्टिस्टे को जरूर अपनी टीम में रखें। आ, ए जोसेफ को छोड़ सकते हैं, रीज़न ये है कि पिछला तीन मैच इनका परफॉर्मेंस बहुत ही बेकार रहा है पिछले तीन मैचेस में। मे भी ये इस मैच में ड्रॉप किए जा सकते हैं क्योंकि परफॉर्मेंस उतना कुछ खास नहीं रहा है। पहला दो मैच ठीक था, उसके बाद से जो लास्ट दो मैच हुआ बहुत ही बेकार रहा, जहाँ पे एक विकेट भी ले नहीं पाए हैं। सो इसी वजह से ए जोसेफ को नहीं लेंगे। एक्स गैब्रियल बहुत अच्छे फॉर्म में, बैटिंग बॉलिंग दोनों ही अच्छा कर लेते हैं। सो यहाँ से एक्स गैब्रियल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। आर साइमन को छोड़ दिए, कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पा रहे। अब बात कर लेते हैं यहाँ से pitch report की, उसके बाद डायरेक्ट देखेंगे Dream 11 Team. उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया है तो यार अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। सो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं तो। आइए अब बात कर लेते हैं यहाँ से pitch report की। तो देखिए यहाँ पे वेन्यू का बात किया तो सेंट लूसिया में ही मैच होने वाला है और यहाँ पे हर मैच में अस्सी प्लस आराम से जा रहा है और पिच बैटिंग के लिए बहुत ही अच्छा है फ्रेंड। और बॉलर्स का बात किया है तो यहाँ पे स्पिनर्स के मुकाबले फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिल रहा है। तो आइए अब डायरेक्ट बात करते हैं Dream 11 Team का। इन्हीं सब बातों को देखिए ध्यान में रखते हुए आज का हमने Dream 11 Team बनाया हुआ है। तो आइए अब डायरेक्ट बात करते हैं Dream 11 Team का। तो यहाँ पे विकेट कीपर में जे चार्ल्स को जरूर अपनी टीम में रखेगा। जे साइमन को अगर छोड़ना चाहे तो छोड़ सकते हैं क्योंकि उतना कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाए। मैंने आपको परफॉर्मेंस भी अभी दिखाई दिया है। एन लियो नहीं खेलने वाले हैं। बात किया जाए बैटिंग में तो देखिए आज हमने जे हेनरी को अपनी टीम में रखा हुआ जो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। एन एडमंड खेलेंगे नहीं। एन जोसेफ को ना बैटिंग मिलता है ना बॉलिंग मिलता है, लेके कोई फ़ायदा नहीं होगा। सी रिचर्डसन बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है फ्रेंड। और डब्लू क्लोविस का बात किया जाए तो टॉप फोर के अंदर बैटिंग करने के लिए आते हैं, मैं भी बड़ी पारी खेल सकते हो। वैसे ये भी उतने अच्छे फॉर्म में तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास और कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं फ्रेंड। सो इसी वजह से डब्लू क्लोविस को हमें लेना पड़ रहा है क्योंकि टॉप फोर में आते हैं बैटिंग करने के लिए, मैं भी बड़ी पारी खेल भी सकती क्योंकि इनके पास पूरा मौका रहता है। और डब्लू इंग्लिश को भी मजबूरी में ही ले रहे हैं क्योंकि एक कैलेंडर बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है और इनका बैटिंग भी मिलना कंफर्म नहीं रहता है और टी नॉर्मल तो खेलेंगे ही नहीं। सो इसी वजह से हमें डब्लू इंग्लिश को भी अपनी टीम में लेना पड़ रहा है। सो बैटिंग में यही तीन बैट्समैन को लेंगे।
जे हेनरी, डब्ल्यू क्लोविस और डब्ल्यू इंग्लिश। अब बात करते हैं ऑलराउंडर्स की, तो ऑलराउंडर में देखिए ए साइमन को हम छोड़ रहे हैं क्योंकि पिछले कुछ मैचेस उतना अच्छा परफॉर्मेंस कर नहीं पाए हैं। यहाँ पे जो चार ऑलराउंडर हमने रखा हुआ है, सी कैलेंडर, वी एनगे, ए अलेक्जेंडर और वी स्मिथ, चारों ही प्लेयर बहुत ही अच्छे फॉर्म में और ये चारों प्लेयर आपके टीम में होने चाहिए क्योंकि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। इसके अलावा के चार्ल्स इस मैच में रिस्की रहेगा, एस लियो आपको खेलते हुए दिखाई दे देगा। अब बात करते हैं यहाँ से बॉलर की, तो बॉलर में बेस को छोड़ दिएगा, इंजर्ड है। यहाँ से गैब्रियल, सी रोज़ और बाप्टिस्टे को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत अच्छे फॉर्म में। इसके अलावा यहाँ पे कुछ खास प्लेयर नहीं है। अब बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो देखिए यहाँ पे कैप्टन के लिए मैं बोलूँगा ए अलेक्जेंडर आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा और वाइस कैप्टन यहाँ से चार्ल्स आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। सो फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ ये टीम आप लोग को अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को दिल से लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दिया। सो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।